दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि Flipcard के Seller Panel पर कौन-कौन सी एसी केटेगरी होती है जिस केटेगरी के अंदर अगर आप अपने प्रोडेक्ट को लिस्ट करेंगे तो वो प्रोडेक्ट जो होता है Non-Returnable केटेगरी के अंदर आप उनको लिस्ट कर सकते है यानि कि अगर आप रिटन से प्रेसान है तो कुछ ऐसे केटेगरी Flipcard की और से फिक्स की गई है कि इस केटेगरी के अंदर कुछ सलेक्टेड प्रोडेक्ट ऐसे होते हैं जिनको की कस्टमर रिटन नहीं कर सकता तो यह पूरी लिस्ट मैं आपको इसी के अंदर दिखा जाता हूँ क्योंकि यह जो मैंने अभी आपको वेपेज दिखा रहा हूँ यह Flipcard का ही वेपेज है और इसी के अंदर यह इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रेप्शन के अंदर आपको दे दूँगा और इसके साथ ही जो यह केटेगरी है उस केटेगरी को मैं आपको वन बाई वन जो है थोड़ा सा समझाने की कोजिस करूँगा कि कौन से केटेगरी है जो की Flipcard के अंदर नॉन रिटनेबल जो है उस Product की केटेगरी में आते हैं तो यहां पर सबसे पहले जो केटेगरी के अगर बात करते हैं तो सबसे पहले आता है Auto Accessories यानि कि आप Auto Accessories के अंदर कुछ ऐसे Product हैं तो सबसे पहले इसमें दिया गया है Additive CEO इसके अंदर कुछ इस तरह के Elements होते हैं जो की कुछ chemical भी हो सकता है या इसके साथ में कुछ एक्स्ट्रा जिसको की मिला के कोई नई चीज तैयार की जाती है तो वो इस तरह की केटेगरी के अंदर आते हैं और इसी के अंदर आप देखेंगे Main Main यानि कि Auto Accessories के जिए सबसे पहले अगर आप बात करता हूं तो Air Fresner यानि कि आप Air Fresner जो होते हैं या Room Fresner जिसको कहते हैं वो चीज होती है अगर उस तरह के आप लिस्ट करते हैं तो वो भी Non Category के अंदर Non Retainable Category के अंदर आता है और Brightners जो होते हैं यानि Brightners का मतलब होता है कि कोई भी अगर आप Powder जो होता है जिसको की Signing के लिए यूज में लेते हैं तो उसको Police का भी हो सकता है या Cleaning से Related जो भी होता है वो भी आपका इसके अंदर Non Retainable होता है इसके बाद में जैसे Brightner Powder होता है, Cleaner भी होता है यानि Customer उसको Return नहीं कर पाएगा Bike और Car के जो Stickers होते हैं उनको भी Customer Return नहीं कर पाएगा तो इस तरह से बागी और भी इसके अंदर आप एक एक चीज अगर देखेंगे तो यह सारी की सारी चीजे आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है आप इसी के साथ में जो इसे होती है Lubricants होते हैं कुछ इस तरह के Oil होते हैं Polis होती है और इसके साथ में Power Streaming जो होती है Vliud होता है और Wax और Oil यानि की कोई Oil होता है या Wax के अंदर जो Mom जो होती है या Candles की जिससे बनती है उसका Wax होता है वो Mom वो भी आप उसको Return नहीं कर सकते है इसके बाद में होता है Auto Mobile Auto Mobile के अंदर आप दिखेंगे कि अगर आप Online जो है Flipkart के दुरू कोई Car Book करते हैं या Car के अलावा कोई Moped अगर आप Book करते हैं Motorcycle अगर आप इसमें से करते हैं या Scooter करते हैं ये जो Category होती है ये Non Returnable होती है यानि कि For Example अगर आपने Online कोई Motorcycle या Moped या Scooter आपने इसमें Book किया है वो Booking के साथ में अगर आप उसका Down Payment भी अगर इसके अंदर आप Pay कर देते हैं तो वो आपका Down Payment आपको Refund नहीं होगा क्योंकि वो Non Returnable होती है और इसके बाद में होती है Bath and Suppa ये केटेगरी होती है इसके अंदर जो होती है Bath, Bubble जो होते है वो आप इसमें रेटन नहीं कर सकते हैं Salt हो गया, Sponge हो गया Washing होती है, Baby Wasse हो गया इस तरह के जो Scrub वोगर होते हैं Sampoo होते हैं उन Bottle को आप रेटन नहीं कर सकते हैं और इसमें जो Breast Nipple Care होता है Breast Pumps होते हैं डाइपर होते हैं बच्चों के और Ear Spring, Nappy तो इस तरह की जो चीजे होती हैं वो आप रेटन इसमें नहीं कर सकते हैं इसके बाद में जो Cleaning Product होते हैं Cleaning Product के अंदर भी आप देखेंगे Cleaning Gel होता है Detergent होते हैं और Detergent के साथ में Ports होते हैं Fabric Wash Product होते हैं Surface होता है Cleaning तो इस तरह से जो Stain Remover जो होता है Washing Bar होती है या Powder होते हैं तो ऐसे Product को आप इसमें से Return नहीं कर सकते हैं इसी के साथ में एक केटेगरी और है यहां पर Computer, Mobile, Auto, Accessories जो होती है Computer की Mobile Accessories यानि जो Electronic केटेगरी होती है यानि कुछ ऐसे Computer के भी पार्ट होते हैं Mobile के भी होते हैं और कुछ Electronic जो होते हैं उनको भी आप इसमें Return नहीं कर सकते हैं तो सबसे पहले होता है Blank Educational Media यानि कि जो Blank Educational Media से मतलब होता है कि अगर कोई CD या DVD होती है आपकी जिसके अंदर की Education से Related कोई Topic होता है तो इस तरह के आप उसको Buy करते हैं तो वो भी Non Returnable के अंदर आता है CD, DVD हो गया, Ink के Toners होगे, Music हो गया यानि कोई Music अगर आप इसमें से Order देते हैं Movies का, Software का, Mobile Tablet, Laptop के Screen Guard जो होते हैं वो चीज़ आप इसके अंदर Non Returnable होते हैं Graphics Card हो गया, Processor हो गया, Motherboard हो गया Internal Hard Disk जो होती हैं वो भी आप इसके अंदर Return नहीं कर सकते हैं RAM होगी, Apple Brand के जो Product होते हैं वो भी Clip Card के अंदर Non Returnable Category के अंदर आते हैं तो ये चीज़ आप हमेशा ध्यान रखें या Customer अगर आप हो, तो इन चीज़ों को अपने Mind के अंदर रखें और अगर आप Seller है, जो कि आप चाते हैं कि इस तरह की जो Category हैं, वो Non Returnable है तो इसमें से आप अच्छे से Study करें और Study करने के बाद ही अपने Product लिस्ट करें कि उन Category के अंदर जो कि आपको Non Returnable होती है अब इसके बाद में होता है Food and Nutrition यानि इसके अंदर कुछ खाने पिने के जो होते हैं उसके अंदर आप देखेंगे तो इसके अंदर भी जो होते हैं Can Food होते हैं या इसमें Drink Foods होते हैं Fruits हो गया Healthy और इसके दाद Supplements जो होते हैं जो अगर अगर आप करते हैं तो उस चीज में यो यूज किया जाते हैं Sea Food हो गया इस तरह के जो Vegetables होती हैं या इसके अलावाद जो भी Milk और इसके अधर जो प्रोड़क्ट होते हैं वो भी आपके इसके अंदर Non-Returnable Category के अंदर आते हैं अब इसके बाद में Fashion जो आती है Fashion के अंदर आपका देखेंगे Baby Dolls यानि कि जो बच्चों की गुडिया होती है उस चीज को भी आप इसके अंदर रिटर्न नहीं कर सकते हैं Clothing Free जो होती है Previse होती है जो कोई Leggy को होती है या Wash Bag होते है या जैसे जो भी चीज इसमें Socks होता है Socking and Suits जो होते हैं इसमें Swimming Suit यानि कभी भी अगर आपके जो Swimming के लिए जो Suits आप ओडर करते हैं तो वो चीज भी आपका इसमें Non-Returnable आज़ती है अब इसके बाद में हो जाता है Footwear Accessories के अंदर यह होता है Oil होता है, Glues होते है और इसके में Socks हो गया जैसमें Shoes, Deodorant, Poly Scream, Spray और Wax यह होता है Footwear Accessories के अंदर इन इन को आप Return नहीं कर सकते हैं इसके बाद में Gardening जो Product होता है जैसे कि Plant होता है कोई भी इस चीज को भी आप देखेंगे या Plant की जो Seeds होती है या Soil जो होता है उन चीज को आप इसमें से Return आप नहीं कर सकते हैं इसके बाद में आप देखेंगे Health Care होती है Health Care के अंदर भी जो ये काफे सारी चीजे हैं जो कि आप अगर मैं One by One ना आपको बताने लगाओ तो काफी तोड़ा टाइम लग जाएगा तो ये सारी की सारी चीजे मैं आपको अपने description के अंदर देदूँगा और Home Product होता है Home Product के अंदर भी आप देखेंगे कि इस तरह की जो काफी सारी चीजे हैं इन चीजे को आप बारी बारी से अपने इसमें study कर रहें study करने के साथ ही आप तो इसको उसी हिसाब से आप अपने product को लिस्ट करें और कुछ hygienic झो product होते हैं इसके अंदर भी आप देखेंगे इसमें जो उते briefs हो गया, boxers हो गया, linen set हो गया, panty हो गया या greater, trunks, wets, तो यह सारी चीज़े हैं Jewelry के अंदर आप देखेंगे, coins जो होती है, उसको आप written नहीं कर सकते हैं Music Instrument के अंदर आप देखेंगे, तो कोई भी इसमें जो होता है Music Instrument के अंदर आप देखेंगे, oil and police हो गया और इसमें जो cap होती है, pad होती है, तो वो चीज़ें आप इसमें written नहीं होती है और party and supplies के अंदर देखेंगे, जो balloons होते हैं यानि कि अगर party के लिए आप देखेंगे, तो balloons को, candles को, cut out को, marker और decoration articles जी होते हैं उनको आप इसमें written नहीं कर सकते हैं इसके अबाद में festival supplies के अंदर देखेंगे, hawkas, charcoal, flavors, small tip ये तो इस तरह से काफी सारी AC चीज़े हैं, sticks होते हैं, holi हो गया रंगोली के जो color होते हैं, वो भी आप इसके अंदर से return नहीं कर सकते हैं प्रेस्नल केर के अंदर आता हैं, तो conditioner हो गया, cream हो गया, deodorants हो गया, electric clinic, सारी की सारी चीज़े काफी कुछ है इसके अंदर देखने के लिए कि आप उनको return नहीं कर सकते हैं इसके आप में personal care जो हो गया और इसके बाद में pet suppliers या नहीं कि जो आपकी घर के अंदर पाल तो जो जानवर्स होते हैं, उनके लिए जैसे कुटा बिली हो गया, इन चीज़ की जो खाने के जो foods आइटम होते हैं या उससे related यो भी चीज़ होती हैं, वो सारी सारी आप इसके जो होती है कि non returnable category अंदर आती है, इसके साथ में health and safety product होते हैं, उन चीज़ को भी आप return नहीं कर सकते हैं, जैसे कि safety helmets, जो safety helmets होते हैं, उसको भी आप इसमें नहीं कर सकते हैं, safety goggles होते हैं, या safety gloves जो होते हैं, gloves जो अपने हाथों में जो जिसको अपन पहनते हैं, उन अगर आपको यह find out करना है कि flip card पे से कौन से product है जो की non returnable है तो इसके लिए आपको क्या करना है flip card जो है अपना open करेंगे आप यहाँ पे केवल आपको flip card open करना है seller panel की बाद नहीं करना है flip card.com जो है आपको open करना है और इसमें search में आप type करेंगे sponge जैसे sponge जो होता है इस पे मैं click कर रहा हूँ और जो भी first के अंदर जो भी चीज आजाती है जैसे first में आपको इसा भी product ले सकते हैं जैसे कि मैं यहाँ पर यह वाला ले लेता हूँ और इसके अंदर जब आप देखेंगे तो यहाँ पर जो है यह देखिए non return applicable इसके अंदर आता है now more जब आप इसपे click करते हैं तो आपके सामने यह window appear हो जाती है जो कि मैं अभी आपको explain कर रहा था तो यह सारी के सारी चीजे मैंने आपको explain की है तो इस category के अंदर आप अपने product list करेंगे तो वो customer उनको return नहीं कर पाएगा और आपको return उसकी receive नहीं होगी केवल return वो तभी कर पाएगा जब वो की wrong product अगर आपकी और से उसको dispatch किया जाता है तो यह सारी category थी जो कि flip card के अंदर non returnable होती है अब मैं अपनी जो next वीडियो आपको बताऊंगा कि उसके अंदर non category के जो product होते हैं आप उसको कैसे list करेंगे तो दोस्तों यह तो basic कुछे categories थी जो कि flip card के और से non returnable category के अंदर product आप list कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो पसंद आई तो इसे like और share जरू के और मेरे चनल को subscribe करना ना भोले